Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर 38, ठीक है, Science सब्जेक्ट की है बेटा, 9th class के बच्चों के लिए है, इंग्लिश मीडियम में, ठीक है। हिंदी मीडियम के लिए बेटा ऑलरेडी अपलोड हो चुकी है, तो आप वहाँ से जाकर देख सकते हो। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं इसमें अपना न्यू चैप्टर। इससे पहले हमने कौन सा पढ़ा था? मोशन, ठीक है। आज हम पढ़ेंगे force and laws of motion, जिसमें आज हम फोर्स के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, कि फोर्स के मतलब कि क्या बेनिफिट्स हैं, फोर्स होता क्या है, कितने टाइप्स होते हैं इसके। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा। यहाँ पर ज्ञान पूछ रहा है अपनी जिज्ञासा दीदी से, I have observe that whenever I push और pull a toy it starts moving. तो वो बोलता है कि दीदी जब भी मैं किसी ऑब्जेक्ट को धक्का देता हूँ या उसको अपनी तरफ खींचता हूँ तो वो गति करने लगता है, मूव करने लगता है। Do we always need to apply a force to make anything move? क्या हमें हमेशा एक फोर्स की मतलब ज़रूरत होती है किसी भी ऑब्जेक्ट को गति में लाने के लिए या उसको मूव कराने के लिए? तो वो क्या बोलती है बेटा जिज्ञासा कि yes Gyan, in fact we always need to apply a force to make anything to move, ठीक है, या फिर टू स्टॉप और to change its direction और change the shape of an object. तो वो बोल रहे हैं कि हाँ ज्ञान, हमें बल्कि हमें तो हमेशा ही कोई हर मतलब कि फोर्स की ज़रूरत होती है किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर हमें गति में लाना है या हमें चलती हुई को रोकना है या फिर उसके आकार में चेंज लाना है या उसकी दिशा में चेंज लाना है, ठीक है, ये सारे कार्य करने के लिए हमें फोर्स की ज़रूरत होती है या फोर्स को अप्लाई करना होता है, ठीक है। Like to change the shape of a rubber band, ठीक है। तो जब बेटा हम क्या करते हैं, स्ट्रेच करते हैं रबर बैंड को तो उसकी शेप चेंज हो जाती है, ठीक है। And to knead the dough, और बेटा जब हम क्या करते हैं आटे को गूंथते हैं तो देखो बेटा पहले वो क्या होता था, सिंपल आटा होता था, लेकिन फिर गूंथने के बाद उसका आकार और शेप चेंज हो जाती है, ठीक है। एंड पुश ए ट्रॉली, और बेटा हम किसी ट्रॉली को धक्का देते हैं तो वो गति में आ जाती है, ठीक है। या stop a moving car by applying a brake, या फिर किसी चलती गाड़ी में ब्रेक लगाते हैं तो वो चलती हुई रुक जाती है, ठीक है। तो इन सब में क्या लगा है, फोर्स लगा है, ठीक है, जिसकी वजह से अलग अलग तरीके का इनमें क्या आया है, चेंज आया है, ठीक है। But many times even on applying force the object does not move at all. लेकिन क्या होता है, कई बार हम काफ़ी फोर्स अप्लाई कर लेते हैं फिर भी क्या होता है, ऑब्जेक्ट मूव नहीं करता। जैसे तुम्हें यहाँ पर दिखाया गया बेटा कि दोनों तरफ देखो दो हैं ये, ठीक है, दो व्यक्ति हैं, ये क्या कर रहे हैं, इस फ्रिज को फोर्स लगा रहे हैं अपोजिट डायरेक्शन में, ये इधर लगा रहा है, ये इधर लगा रहा है, और ये मूव नहीं हो रहा। क्यों? दोनों ने बराबर फोर्स लगाया हुआ है, ठीक है। देखो जब कोई कहीं भी तुम देखते होंगे किसी की कुश्ती होती है, लड़ाई होती है खेल में भी, तो कई बार क्या होता है वे रुक जाते हैं खेलते खेलते, क्यों? उस टाइम पर क्या होता है, उन दोनों का फोर्स बराबर हो जाता है तो कोई भी गति नहीं कर पाता, ठीक है।
फिर जैसे ही किसी एक का फोर्स ज़्यादा होता है तो फिर से हमें उनमें हलचल दिखने लगती है, ठीक है। तो ऐसे ही बेटा यहाँ रस्सा कसी में भी क्या होता है, देखो अब दोनों साइड पर बराबर फोर्स लगाया, 300 न्यूटन का, 300 न्यूटन का, तो दोनों ही दिशा में क्या है, बराबर फोर्स लग रहा है, ये भी उतना अपनी साइड खींच रहा है, ये भी उतना अपनी साइड खींच रहा है, तो इससे क्या होगा, ये बैलेंस हो जाएगा, ये रस्सी कहीं पर भी मूव नहीं करेगी, ठीक है। तो यही यहाँ पर बताया गया है कि कई बार क्या होता है, जब हम अप्लाई करते हैं फोर्स तो गति नहीं होती। क्यों? एग्जाम्पल दिया, if we two if two person push a heavy table या object from the opposite side और two team pull the rope with the equal force in a tug of war. देखो ठीक है, तो बेटा ये टग ऑफ वॉर है जो गेम, इसमें जब हम दो दोनों मतलब कि टीम क्या करती है, अपोजिट साइड पर इक्वली फोर्स लगाती हैं, तो we find that the table और रोप डज नॉट मूव, तो वो दोनों मूव नहीं करते जब इक्वल फोर्स लगता है अपोजिट अपोजिट डायरेक्शन में। देखो ये इधर लगा रहा है, ये वाला इधर लगा रहा है, इसमें ये वाले इधर लगा रहे हैं, ये वाला इधर, तो दोनों ही अपोजिट डायरेक्शन है, ठीक है। When two person push the heavy table with equal force from opposite direction, और बेटा जब क्या होता है, दो पर्सन क्या करते हैं, एक हैवी टेबल को इक्वल फोर्स के साथ मतलब कि पुश करते हैं, धक्का देते हैं अपोजिट डायरेक्शन, तो देयर फोर्स गेट बैलेंस। तो देखो बेटा क्या होता है, अब ये इधर की तरफ इसको धक्का दे रहा है और ये इधर की तरफ, और बराबर फोर्स से देते हैं। ऊपर वाले में क्या था, बराबर फोर्स से दिया था, तो ये यहीं के यहीं पर रह गया था, ये मूव नहीं हुआ, ठीक है। तो ये क्यों नहीं हुआ बेटा, दोनों के फोर्स ने क्या कर दिया, बैलेंस कर दिया। कैसे कर दिया, the net force on the table and rope is क्या हो गई, जीरो हो गई। कैसे हो गई बेटा, क्योंकि हम हमेशा नेट फोर्स की बात करते हैं, कुल काफ़ी सारे फोर्स लगते हैं। तो देखो जैसे ये कोई ऑब्जेक्ट है, इस पर इधर से फोर्स लग रहा है, इधर से फोर्स, इधर से फोर्स लग रहा है, तो हम जितना ये टोटल फोर्स लगा उसकी बात करते हैं, ठीक है, कि इसमें कितना चेंज आएगा, जितना ये कुल नेट इसका फोर्स होगा उतना आएगा, ठीक है। मान लो ये एफ वन है, ये एफ टू है और ये एफ थ्री है, तो टोटल नेट फोर्स कितना होगा, F one plus F two plus F three, ठीक है, इस तरीके से होगा। तो बेटा अब यहाँ पर देखो, अब हमने पढ़ा था अपनी लास्ट वाले बेटा चैप्टर में कि जो क्वांटिटीज़ होती हैं फिजिकल, वो क्या होती हैं, वेक्टर और स्केलर होती हैं। वेक्टर कौन सी होती है बेटा, जिनकी क्या होती है, डायरेक्शन भी होती है, और जो स्केलर होती है उनकी कोई डायरेक्शन नहीं होती। अब फोर्स की क्या होती है बेटा, डायरेक्शन होती है। कैसे, तुम दो मतलब कि दो दोस्त हो, तुम बोलो किसी को बता रहे हो कि हम दोनों ने क्या किया, रस्सी खींची, लेकिन कहीं भी नहीं गति, मतलब कि उसमें मोशन हुई या वो किसी भी साइड नहीं गति की, क्यों? अब तुम्हें ये तो बताना पड़ेगा ना कि तुमने जो बल लगाया वो किस साइड लगाया, तुम दोनों ने एक ही तरफ लगाया या तुम दोनों ने अलग-अलग दिशा में लगाया, तभी तो वो बता पाएंगे कि इसलिए नहीं हुई क्योंकि तुम दोनों ने अलग-अलग दिशा में लगाया, ठीक है। तो जैसे ही बेटा दिशा आ जाती है तो दिशा बताने का मतलब क्या होता है, दिशा का मतलब होता है कि नेगेटिव या पॉजिटिव डायरेक्शन बताते हैं वो। जैसे कि मान लो ये रस्सी थी, इधर की टीम थी, एक इधर टीम थी, तो ये हम इसका जीरो पॉइंट मान लेते हैं, ठीक है। इससे इधर वाले को हम पॉजिटिव बोलते हैं और इससे इधर वाले को नेगेटिव, क्योंकि अपोजिट डायरेक्शन हो गई। इधर की मूव तरफ मूव करना पॉजिटिव मान लिया हमने और इधर की तरफ नेगेटिव मान लिया, मूव करता है तो कोई ऑब्जेक्ट। तो बेटा अब यहाँ पर क्या है, देखो यहाँ पर इसने 300 न्यूटन लगाया था, ठीक है, और इन्होंने भी 300 न्यूटन लगाया, पर ये क्या है, दोनों अपोजिट डायरेक्शन में है, तो ये तो प्लस हो गया, ये इससे अपोजिट में है तो ये नेगेटिव हो गया। तुम कोई सी भी मान सकते हो, इसको नेगेटिव मान लो तो ये प्लस हो जाएगी, मतलब अपोजिट हो जाएंगे चार्ज इन पर, ठीक है। अब नेट फोर्स निकालोगे तो क्या होगा, एफ वन प्लस में एफ टू हो जाएगा। तो एफ वन क्या है बेटा, 300 न्यूटन है, ठीक है, ये एफ वन है, ये एफ टू है, तो माइनस के 300 न्यूटन है और एफ टू क्या प्लस के 300 न्यूटन है। तो देखो दोनों को ऐड करोगे तो क्या आएगा, शून्य न्यू आ जाएगा ना। तो दोनों ने क्या कर दिया, बैलेंस कर दिया एक दूसरे को, तो उस पर कोई भी इफेक्ट नहीं रहा, फोर्स का कोई भी प्रभाव उस पर नहीं पड़ा, ठीक है। तो ये हो गया। अब therefore the table and rope does not move at all, इसी वजह से कोई भी टेबल या रोप मूव नहीं की। When two forces equal in magnitude are applied on an object through the push और pull from the opposite direction and the resultant force on the object is zero, then such force क्या कहलाते हैं, बैलेंस्ड फोर्स कहलाते हैं। क्या बोला बेटा इस लाइन में कि यदि क्या होता है, कोई भी दो इक्वल फोर्स के, ठीक है, इक्वल मैग्नीट्यूड के, मैग्नीट्यूड मतलब जो हमने बात की थी 300, ठीक है, ये 300 300, ये क्या है, इसकी मैग्नीट्यूड है, और हम इसके आगे माइनस और प्लस लगाते तो इसका मतलब क्या है, डायरेक्शन बता दी हमने उसकी। तो अभी हम कह रहे हैं कि जब दो फोर्स, ठीक है, तो ये दो फोर्स इक्वल मैग्नीट्यूड के अप्लाई होते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट पर, ठीक है, चाहे वो उसको धक्का दे रहे हो चाहे वो उसको खींच रहे हो, और अपोजिट डायरेक्शन में हो, अपोजिट बोल दिया तो अब इसके आगे हम साइन लगा देंगे, एक प्लस हो गया एक माइनस, अपोजिट डायरेक्शन में हो और सेम मैग्नीट्यूड के हो तो वो क्या करते हैं, रिजल्टेंट फोर्स जो होता है, जो नेट फोर्स होता है, वो हमें जीरो देते हैं, और इस तरीके के फोर्स क्या कहलाते हैं, बैलेंस्ड फोर्स कहलाते हैं, ठीक है। अब बेटा आगे क्या है, द रोप और टेबल मूव ओनली when, ये टेबल या फिर मतलब कि मेज है और रस्सी वो तभी मूव करेंगे जब applied force of the both person is getting unbalanced by the applying force either in the same direction और when one of them apply more force than the other. अब ये क्या बोल रहे हैं बेटा कि ये गति कब आएगी इनमें, जब क्या होगा, अप्लाइड फोर्स मतलब कि जो बल लगा रहे हैं ये, ठीक है, उन दोनों के व्यक्तियों के द्वारा जो बल लगाया गया है या तो वो अनबैलेंस्ड हो, ठीक है, कैसे होगा अनबैलेंस कि दोनों एक साइड से खींचे तो इधर कोई बल नहीं लग रहा, ये इधर से खींच रहे तो गति इधर ही होगी, ठीक है, इधर जीरो बल हो गया इसका मतलब, और इधर ये दोनों लगा रहे तो ये इधर मूव करेगी। या फिर क्या हो, एक का बल अधिक हो और एक, एक के बल से, ठीक है, जैसे यहाँ पर दिखाया गया बेटा कि इसने 200 न्यूटन लगाया, इसने 100, तो गति किधर होगी, जिधर ज़्यादा है फोर्स, इधर ज़्यादा है तो इधर की तरफ ये मूव करेगा, ठीक है। तो इन दो कंडीशन में ही कोई भी वस्तु गति करेगी, या तो क्या हो कि दोनों व्यक्ति एक दिशा में करे या फिर एक साइड की जो क्या है व्यक्ति का फोर्स जो है ज़्यादा हो दूसरे व्यक्ति से, ठीक है। तो इस तरीके के फोर्स क्या कहलाएंगे, अनबैलेंस्ड, क्योंकि अब देखो बैलेंस नहीं हो पाएंगे, ये ज़्यादा हो गया ये कम, तो बैलेंस कहाँ हुआ, दोनों बराबर होंगे तभी तो बैलेंस मानते हैं हम उसको, ठीक है। तो क्या होगा बेटा, such force is known as the unbalanced for force, ठीक है। तो बेटा आप देखो विनर कौन डिसाइड करता है, जिस तरह ज़्यादा बल लगा, इन्होंने 400 न्यूटन लगाया, इन्होंने 300, तो क्या हुआ, जो रस्सी थी इस साइड पर मूव की, तो इसकी वजह से ये विनर हो गए, ठीक है। अब बेटा यहाँ पर नीचे आपको क्या बताया गया है, a force never acts alone, और फोर्स बेटा कभी भी अकेला नहीं लगता है, force always exist in pair. तो जो फोर्स होता है वो हमेशा क्या होता है, पेयर में लगता है, हमेशा दो फोर्स होते हैं। कैसे बेटा, कि एक तो उसका फ्रिक्शनल फोर्स होता है, किसी भी ऑब्जेक्ट का फ्रिक्शनल फोर्स होता है, ठीक है, और एक होता है उस पर अप्लाइड फोर्स। जब भी हम किसी ऑब्जेक्ट पर फोर्स अप्लाई करते हैं तो उस पर अपने आप ही क्या लग जाता है, एक फ्रिक्शनल फोर्स आ जाता है, जो कि क्या होता है, हमेशा अपोजिट डायरेक्शन में होता है, ठीक है। The pair of forces act in the opposite direction, whenever one force is greater than the other there is a motion, ठीक है। तो बेटा जब इनमें, इन दोनों में से कोई भी ऑब्जेक्ट की एक फोर्स ज़्यादा होगा तो क्या होगी, मोशन हो जाएगी उस वस्तु के अंदर, ठीक है। जैसे देखो बेटा मैं ये लिख रही हूँ तो मैं कैसे लिख पा रही हूँ, क्योंकि इसके अंदर क्या है, जो ये स्क्रीन है बेटा इस पर क्या है, इस स्क्रीन का कुछ ना कुछ फ्रिक्शनल फोर्स है जो क्या कर रहा है, मेरे इसको जो मैं लिख रही हूँ मुझे अपोज कर रहा है मेरे फोर्स को, ठीक है। उस अपोज फोर्स की वजह से, लेकिन मैं उस पर उससे ज़्यादा फोर्स लगा रही हूँ, तो इस वजह से क्या हो रहा है, मेरा जो ये लिख पा रही हूँ मार्कर से, ये लिख आसानी से लिख पा रही हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि क्या होता है बेटा, जब एक फोर्स दूसरे फोर्स से ज़्यादा होगा तब उस किसी भी ऑब्जेक्ट के अंदर मोशन आएगी, ठीक है। और किससे ज़्यादा होगा बेटा, हमेशा फ्रिक्शनल फोर्स से अप्लाइड फोर्स ज़्यादा होगा तभी जाकर उसमें क्या आएगी, मोशन आएगी, ठीक है। और फ्रिक्शनल फोर्स कहाँ होता है बेटा, frictional force always act in the opposite direction of the motion. जैसे कोई गाड़ी क्या इधर मूव कर रही है, क्यों कर रही है बेटा, हमने इस पर धक्का लगाया इधर से, तो हमने तो इधर बल लगाया ना, तो लेकिन जो इस गाड़ी पे लगेगा नीचे से इसके फर्श की वजह से जिस पर ये चल रही है वो उल्टी डायरेक्शन में लगेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप देखो ये कम फोर्स होगा तभी ये मूव करेगी, नहीं तो तुम देख लो किसी ट्रक को तुम धक्का लगा के देखो तो क्या वो मूव करेगा, नहीं। क्यों, क्योंकि उस टाइम पर जो उसका क्या नाम है, ट्रक का घर्षण है, बल है, जो फ्रिक्शनल फोर्स है, वो क्या होगा, तुम्हारे बल से ज़्यादा होगा, तुम्हारे फोर्स से। लेकिन जब तुम क्या करोगे, कोई क्रेन वगैरह लेकर आओगे, फिर उसमें धक्का लगवाओगे तो आसानी से मूव कर जाएगा। तो अब क्या हो जाएगा, तुम्हारा लगाया गया बल उसके घर्षण बल से या फ्रिक्शनल फोर्स से अधिक हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है बेटा, to move an object the applied force must be unbalance its frictional force. तो बेटा किसी भी ऑब्जेक्ट को मूव कराने के लिए वही मैंने बताया क्या होना चाहिए, अनबैलेंस्ड फोर्स जो है वो ज़रूरी होता है, यानी कि फ्रिक्शनल फोर्स से अधिक अनबैलेंस्ड फोर्स है जो बेटा वो इससे ज़्यादा होना चाहिए फ्रिक्शनल फोर्स से, ठीक है। And to accelerate the motion of an object an unbalanced force is required. और बेटा किसी भी वस्तु में तेज़ी से गति लाने के लिए, उसको तेज़ी से गति कराने के लिए क्या होना चाहिए, जो अनबैलेंस्ड फोर्स होगा वो अधिक होना चाहिए, ठीक है, और वो ज़रूरी है तभी कोई वस्तु गति कर पाएगी, ठीक है।
An unbalance force acting on an object bring it in motion. यही बताया कि जब अनबैलेंस फोर्स होगा तभी क्या होगी, किसी वस्तु में गति आएगी। जैसे तुम दीवार को धक्का दो तो क्या गति करेगी? नहीं, क्योंकि क्या है, तुम्हारा जो फोर्स तुमने लगाया वो इसके घर जो फ्रिक्शनल फोर्स है उससे कम है, इसलिए ये गति नहीं करेगी। जो तुमने फोर्स लगाया इस फ्रिक्शनल फोर्स से अधिक होगा, यानी कि तुम क्रेन से इसको धक्का लगवा दो या कोई गाड़ी आके टक्कर मार दे दीवार में, तो वो क्या करेगी, अधिक बल लगाएगी, अधिक फोर्स लगाएगी, तो वो क्या होएगी, दीवार की जो पोजीशन है चेंज हो जाएगी, वो टूट जाएगी, ठीक है, आकार में चेंज आ जाएगा। ओके, तो ये थे बेटा आपका कुछ टॉपिक। अब इसके कुछ क्वेश्चन आंसर कर लेते हैं, लेकिन यहाँ पर देखो बेटा टेबल में दिखाया गया है, यहाँ पर एक वजन रखा गया वेट, तो ये वेट यहीं के यहीं पर है, मूव नहीं कर रहा, ठीक है। क्यों? क्योंकि जो इस टेबल के द्वारा फोर्स लगाया गया और इस इसके द्वारा फोर्स लगाया वो एक दूसरे को बैलेंस कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन अगर ये इतना भारी होता, टेबल कमज़ोर होती, तो ये क्या करता, इसमें से तोड़ के नीचे गिर जाता। तो इसका मतलब क्या होता है, ये जो वेट था उसने इस पर क्या लगाया होता, बल लगा तो अभी भी रखा है, पर इन दोनों ने एक दूसरे के फोर्स को बैलेंस कर रखा है, ठीक है। अब क्वेश्चंस करते हैं बेटा इसके। तो बेटा देखो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, what effect can be produce by the force, give example. तो बेटा क्या क्या इफेक्ट थे हमने अभी पढ़ा था, वो शेप, साइज, मोशन और डायरेक्शन सब में चेंज कर देता है। A force has many effects on an object. Force is use to use to do various types of work, ठीक है। तो अलग अलग तरीके के कार्य करने के लिए इसका प्रयोग होता है, जैसे कि it can change the shape and size of the object of an object, जैसे कि example stretching of a rubber, stretching of a rubber band and knead the dough, ठीक है, आटे को गूंथना, इनमें क्या होता है, शेप चेंज होती है फोर्स की वजह से। और it can stop an object which is in motion, और बेटा जो ऑब्जेक्ट मोशन में होता है उसकी शेप को भी, मतलब कि उसकी क्या नाम है, उसको रोक भी सकता है वो, ठीक है। तो जैसे कि stopping a car by applying a brake, तो गाड़ी पर ब्रेक लगाकर उसे रोकना क्या होता है, उस फोर्स ने क्या किया, उसको रोक दिया। It can also change the direction of a moving object, और बेटा चलती हुई गाड़ी है या कोई भी ऑब्जेक्ट है उसकी दिशा को चेंज कर सकता है। जैसे कि आप क्या कर रहे हो, जब आप क्रिकेट खेलते हो तो एक बॉल आ रही होती है आपकी तरफ मूव करके गति करती हुई, आप क्या करते हो उस पर बैट से क्या करते हो, हिट करते हो, तो आप फोर्स लगाते हो तो वो दूसरी दिशा में मुड़ जाती है। तो hit a moving ball with a bat, ठीक है। तो ये भी इसका एग्जाम्पल हो गया। अब सेकंड क्वेश्चन क्या है बेटा, सेकंड क्वेश्चन है आपका, वन मिनट, सेकंड क्वेश्चन है बेटा आपका कि what is the direction of frictional force. तो फ्रिक्शनल फोर्स की डायरेक्शन क्या है, तो फ्रिक्शनल फोर्स की हमने अभी पढ़ा था बेटा, frictional force always act in the opposite direction of the applied force. तो फ्रिक्शनल फोर्स है बेटा जो, वो हमेशा क्या होगा, अपोजिट डायरेक्शन में लगेगा जो भी अप्लाइड फोर्स है उसके, ठीक है। अब बेटा नेक्स्ट है, it is really necessary to apply a force to make the body move and think and write your views. तो बेटा क्या ये ज़रूरी है हमेशा ही कोई भी बॉडी जो है उसको मूव कराना है तो हमें फोर्स की ज़रूरत हो? तो हाँ बेटा, हमें फोर्स की ज़रूरत होती है, हमने अभी यही तो पढ़ रहे थे इतनी देर से। When the applied force is greater than the frictional force of an object then only an object will comes in motion, therefore an unbalance force is required to move a body. तो एक फोर्स की ज़रूरत होती है हमें किसी भी बॉडी को मूव कराने के लिए, ठीक है। अब फोर्थ क्वेश्चन क्या है बेटा? फोर्थ क्वेश्चन है आपका, a ball roll down on a floor on and another on a carpet. तो दो बॉल है बेटा, एक तो क्या फर्श पर हमने लुढ़काई है और दूसरी को हमने कारपेट पर लुढ़काया है। Which ball comes to rest first, तो कौन सी बॉल सबसे पहले रेस्ट में आएगी, ठीक है, यानी कि रुकेगी। तो कौन सी रुकेगी बेटा? देखो कैसे पता चलेगा, कारपेट और जो फ्लोर है उसका फर्श का जो सरफेस है वो कैसा है वो देखना पड़ेगा। A ball which is roll down on a carpet will come to rest first, क्यों? In comparison of a ball roll down on a ED लगा लेना इसके पीछे, ठीक है, rolled down on a floor because this, because यहाँ पे हटा रहे हैं ये दा आएगा यहाँ, ठीक है। This surface of a floor is smooth, यानी कि चिकना होता है सरफेस जो है फर्श का, वेयर एज ए है बेटा ये, ठीक है, whereas the surface of a carpet is very rough, यानी कि उसका सरफेस खुरदरा होता है, तो क्या होगा, खुरदरे पर क्या होगा, जल्दी से रुक जाएगी, क्यों, उसमें बार बार जो खुरदरापन है उसकी वजह से क्या होगा, उस पर बल लगेगा अपोजिट दिशा में, तो इसकी वजह से क्या हो जाएगा, वो रुकेगी। क्यों, due to which the frictional force of the carpet is greater than the floor, that's why a ball on the carpet will come to rest first. तो बेटा जो फ्रिक्शनल फोर्स है उसका कारपेट का ज़्यादा होगा, क्योंकि उसका जो जितना ज़्यादा रफ सरफेस होगा उतना ज़्यादा फ्रिक्शनल फोर्स होता है, ठीक है। तो किसका फ्रिक्शनल फोर्स ज़्यादा हो गया, कारपेट का हो गया, तो इसका मतलब क्या हो गया, अप्लाइड फोर्स से ज़्यादा होता चला जाएगा और फिर वो बॉल रुक जाएगी, ठीक है, सबसे पहले। फिर बेटा in the given picture when does two arrow represent, what does two arrow A and B represent the represent with reference to force. तो बेटा ये दो दिखाए गए हैं एरो आपको ए और बी, ये क्या बता रहे हैं, क्या दर्शा रहे हैं बेटा ये, तो फोर्स के बारे में। तो ये क्या दर्शा रहे हैं बेटा कि ये दोनों क्या थे, two arrows A and B represent the opposite direction of applied force, कि जो दो अप्लाइड किए गए हैं फोर्स बेटा वो क्या है, अपोजिट डायरेक्शन में। देखो इसकी एरो इधर है, इसकी एरो इधर है, तो ये क्या बता रहे हैं कि दो फोर्स हैं वो क्या है, अपोजिट डायरेक्शन में अप्लाई किए गए हैं, ठीक है। तो ये थी बेटा आपकी आज की वर्कशीट, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आ गई होगी, और कोई डाउट हो तो बेटा फिर भी मेरे से कमेंट बॉक्स में आप पूछ लेना, ओके। इस वीडियो में इतना, अपना नेक्स्ट टॉपिक हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.